मेरे ख्याल से वे सभी लोग जिन्होंने सीतामढ़ी में लाइब्रेरी ओपन करके सीतामढ़ी के बच्चों को एक अच्छे जगह पर सेल्फ स्टडी करने का जो मौका दिया है, उन सभी लोगों को मैं चाहूँगा दिल से thanks बोलना, क्योंकि ये चीज़ें अब काफ़ी बेहतर हो गई है। वैसे बच्चे जिनका डेरा अच्छा नहीं है, जो अपने डेरा पर अच्छा से नहीं पढ़ पाते हैं, अब वैसे बच्चे भी लैब को ज्वाइन कर रहे हैं। चार घंटा, पाँच घंटा, तीन घंटा, जिसका जो सिस्टम उस तरीके से पढ़ रहे हैं। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें अच्छी है। एक्चुअली हम आज अपने क्लास से पढ़ा के निकल रहे थे तो मैंने देखा बहुत सारे बच्चों को लैब से निकल रहा था, सॉरी बहुत सारे बच्चे लैब से पढ़ के निकल रहे थे, तो मुझे अच्छा लगा कि चलिए अब कम से कम चीज़ें जो हैं पहले से बेहतर हो चुकी है। हम होली में घूमने गए थे दिल्ली, तो हमने देखा वहाँ पे बच्चे लोग जो हैं केवल खाना खाने के लिए, फ्रेश होने के लिए और सोने के लिए आते हैं डेरा पर, बाकी अपना पूरा के पूरा समय स्पेंड कहाँ करते हैं, लाइब्रेरी में। और मेरे ख्याल से ये चीज़ें अच्छी हैं। तो अब अब जो हम चाहेंगे इन चीज़ों को होल्ड पर रखा जाए और स्टार्ट करते हैं अपने क्लास को। लेकिन हम इस बात को शेयर आप लोगों से इसलिए किए हैं क्योंकि वे सारे बच्चे जिनको लगता है क्या कि हम डेरा पर अच्छे से नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो मेरे ख्याल से you should join the library. Okay, आपको लाइब्रेरी को ज्वाइन करना चाहिए था। अब हम सारे बच्चे बात करने वाले हैं स्पोकन डे का, जो आपका सातवां डे है, आज सेवन्थ डे है, हम इसी में बात करेंगे आपको आज आपसे। लेकिन आ, हमारा कहानी क्या होगा, कुछ अलग होगा और उस कहानी के बारे में थोड़ा बात करते हैं, बाकी आप खुद क्या समझदार हैं। चलिए सबसे पहले हम कहाँ आ गए, यहाँ पे आ गए और देखिएगा हमारा कहानी क्या होने वाला है। तो देखिएगा ध्यान से, अगर मैं इस कहानी को लेके आगे आ जाऊं तो देखिए ध्यान दीजिएगा, आपने सुना भी होगा और पढ़ा भी होगा कि सेंटेंस में सब्जेक्ट का नेचर जैसा होता है हम उसी के हिसाब से यूज करते हैं उसके जस्ट बाद आने वाले वर्ब को। इस बात को आप मानते हैं कि verb is used according to the nature of sentence. Is it okay? Now listen to me very carefully. But it con but this concept will not applicable at everywhere. लेकिन यह कॉन्सेप्ट अप्लाई हर जगह बिल्कुल नहीं होता है। जैसे आपको हम बताते हैं, जब सब्जेक्ट का नेचर, जब सब्जेक्ट का नेचर होता है सिंगुलर, जब आपका सब्जेक्ट होता है सिंगुलर तो आप इसके साथ यूज करते हो कैसा वर्ब, तो इसके साथ आप यूज करते हैं सिंगुलर वर्ब। इतनी समझ तो आपके पास होगी ही। और आपको ये भी पता है कि जब आपका सब्जेक्ट होता है प्लूरल, जब आपका सब्जेक्ट बाबूजी कैसा होता है प्लूरल, तो इसके साथ जो आप वर्ब लगाते हैं वह कैसा होता है बच्चों, प्लूरल। अगर मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहूँ आपको तो आपको पता होगा। जैसे देखिए आप समझ जाएंगे अच्छे से। यहाँ मैंने क्या लिखा कि मैं पढ़ रहा था, तो आपने यहाँ क्या लिखा I was, मैं पढ़ रहा था, तो आपने यहाँ क्या लिखा I was, मैं पढ़ रहा था, तो आपने यहाँ क्या लिखा I was Reading, R E A D I N G, ये रहा आपका, मैं पढ़ रहा था, तो आपने कायदे से यहाँ क्या लिखा, I was reading. और यही मैंने एक सेंटेंस आपके लिए और भी लिखा, वो चीज़ें ये कहती है यहाँ पे कि हम लोग पढ़ रहे थे। यहाँ मैंने क्या लिखा बच्चों, यहाँ लिखा मैंने हम लोग पढ़ रहे थे, अभी पढ़ा रहे हैं, पढ़ाने के कुछ देर बात करते कॉल, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ मैंने क्या लिखा, I was reading, और हम लोग पढ़ रहे थे, तो उसको आप क्या बनाते हैं, we were, इसको आप बोलते हो were reading, R E A D I N G. अगर मैं आपसे पूछूं कि हाँ आपने क्या समझा, तो आप तो ये बोलने वाले हैं कि सर इस सेंटेंस के लिए जो हमारा सब्जेक्ट है वो ये है, ये अपने आप में आई है, और आई को आप क्या बोलते हो, सिंगुलर सब्जेक्ट, तो इसके साथ आपने क्या लगाया, वॉज। लेकिन जब यही आई, लेकिन जब यही, सॉरी सॉरी, लेकिन अब इस आई के जगह पर आपने यहाँ वी लिखा, तो आपने इस वी के साथ यूज क्या किया, वेयर। इस बात को आप मानते कि नहीं मानते? If I ask a question to you that why you have you, you have used here was and here were, then you will say to me, sir, it's all depend according to the nature of subject, कि ये सारी चीज़ें जो है डिपेंड करती है सब्जेक्ट के नेचर पर। यहाँ मैंने आई के अनुसार वॉज लगाया और यहाँ मैंने क्या लगाया, वेयर। आई बात समझ में, इसके अकॉर्डिंग। लेकिन जब इसी आई को और इसी वी को हम यूज करेंगे फ्यूचर में, जब इसी आई को या इसी वी को हम यूज कहाँ करेंगे, फ्यूचर में। जैसे मैं पटना जाऊंगा तो आप क्या लिखोगे, मैं पटना जाऊंगा तो आप कायदे से लिखने वाले हैं I will, I will go to Patna. मैं पटना जाऊंगा तो आपने यहाँ कायदे से बच्चा, बच्चा क्या लिखा आपने, I will go to Patna. और अगर मैं यहीं पर लिखूं कि हम लोग पटना जाएंगे तो वहां भी आप क्या लिखेंगे, we will go to Patna, we will go to Patna. ध्यान दीजिएगा। अब कोई बोलेगा नहीं सर कि आप तो गलत पढ़ा रहे हैं। मैंने कहा कैसे, how is it possible that you will say to me I am wrong, मैं गलत हूँ कैसे? तो आप ये बोलेंगे कि सर हम आई और वी के साथ तो लगाते हैं सेल, क्या लगाते हैं बच्चा पार्टी, सेल लगाते, ठीक है। हम अभी ऐसा मान लिए कि इसके साथ हम इसका यूज नहीं करेंगे, ठीक है। तो आपके अनुसार मैंने इस आई के साथ भी और इस वी के साथ भी, दोनों के साथ मैंने क्या लगाया, ये सेल लगाया। आई बात समझ में? अब आप मुझे बताओ, जब इसी आई का यूज, जब इसी वी का यूज हम लोगों ने किया था पास्ट टेंस में, तो आपने क्या देखा था कि इस आई के साथ क्या लगाया था आपने, वॉज, और आपने इस वी के साथ क्या लगाया था, ये वेयर लगाया था। इस बात को आप मानते कि नहीं मानते हैं? लेकिन जब इसी आई का इसी वी का आपने यूज किया फ्यूचर टेंस के लिए, तो आई के लिए और वी के लिए, दोनों के लिए जो मॉडल है, जो आपका हेल्पिंग वर्ब है, आई थिंक सेम है। तो ऐसा क्यों होता है? तो इस कॉन्सेप्ट को समझने से पहले आपको जानना पड़ेगा पर्सन के बारे में। I think without the knowledge of person you can't make the sentences into future tense. आप फ्यूचर टेंस में चीज़ों को बना नहीं पाएंगे। So first of all you have to understand that what is the meaning of person. तो सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि पर्सन क्या होता है। थोड़ा सा हम इसके बारे में जान जाएंगे and then we will start the sentences in future. इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे वाक्य को कैसे बनाते हैं फ्यूचर में। Is it okay? Now listen to me very carefully, okay? तो हम अभी इस टॉपिक को करते हैं होल्ड, और इसे सीखने के लिए हमें जाना पड़ेगा कहाँ पर? पर्सन के पास। चलिए ध्यान दीजिएगा। हालांकि आपने जो पढ़ा है पर्सन कि पर्सन का जो होता है तीन टाइप होता है, हम इस इन तमाम चीज़ों को रखेंगे अभी होल्ड पर। पर्सन क्या होता है, इसका जन्म कहाँ से हुआ, कैसे हुआ, इसका तीन टाइप कैसे होता है, इसका तीन टाइप कहाँ से बना हुआ है, किस पर्सन के साथ किस टाइप के मॉडल्स का हम यूज करते हैं, मॉडर्न englishgrammar का सिस्टम क्या है, ओल्ड वाला हमारा क्या था, इन तमाम चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन आप इन्हें एकदम keep sorry watch this video with patience, आपको इसे देखना होगा एकदम धैर्यपूर्वक। ओके, ध्यान दीजिएगा। ये आपने यहाँ पर कायदे से बच्चों लिखा क्या, person, P E R S O N. मेरे भैया पर्सन का हिंदी होता है पुरुष। मेरा मानना है कि इतनी समझ तो आपके पास होगी ही। पर्सन का हिंदी क्या होता है? पुरुष। आप देख लीजिएगा, ये ऐसे भी हो सकता है। Actually I don't have any idea about the Hindi meaning of person. अब हम इसको ऐसे लिखेंगे कैसे लिखेंगे मुझे नहीं मालूम, लेकिन आप ये समझिएगा कि ये रहा आपका पर्सन। इस कहानी को आगे लेके आए तो ध्यान दीजिएगा आप, आ, पहले आपको जानना होगा ये कि पर्सन ये होता क्या है। तो पर्सन का हिंदी होता है पुरुष, और आप सारे बच्चे I think all of you have studied in class tenth, आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा कि वक्ता और श्रोता के बीच के संबंध को हम कहते हैं क्या? Person. Relation between listener and speaker is called person. या कभी-कभी आप ऐसे भी बोलते हैं कि जो आपका पुरुष है ये कर्ता और क्रिया के बीच के रिलेशन, कर्ता और क्रिया के बीच की जो पहचान बताता है हम उसे पुरुष कहते हैं। आई बात समझ में? तो मैंने इसी डेफिनेशन को आगे लेके आया और मैंने क्या कहा कि जो आपका पर्सन है ये नाउन या प्रोनाउन का वह रूप होता है जो सब्जेक्ट और वर्ब के बीच के रिलेशन को दिखाता है। तो मैंने यहां क्या लिखा इसके बारे में, the form of, the form of a noun या pronoun, the form of a noun या the form of a noun या pronoun which which shows which shows relation which shows relation between which shows relation between subject subject and verb subject and verb is called is called is called uh, person. अब आपने यहाँ कायदे से क्या लिखा है, चीज़ों को एकदम लॉजिकली समझिएगा। अगर मैं चाहूँ कि आकर के कंटिन्यू इंग्लिश में बोलूँ, लेक्चर दूँ, तो ऐसा हम कर सकते हैं, इसमें नो डाउट। लेकिन हम चाहते हैं कि चीज़ों को आप एकदम बेसिक से समझें, ताकि जब इसका यूज आए सेंटेंस में तो आपको रटना ना पड़े, आप अपने माइंड के इंटेलिजेंसी से उस, उसको आराम से एक भाषा से दूसरे भाषा में, मतलब कि हिंदी से इंग्लिश में कन्वर्ट कर पाए। ठीक है, तो आइए हमारा कहानी क्या कहता है। आपने यहाँ कायदे से क्या लिखा, अब अब आपने यहाँ लिखा बच्चा पार्टी कि द फॉर्म, द का मतलब होता है वह, फॉर्म मतलब रूप, ऑफ मतलब का, अ मतलब कि एक या किसी, नाउन या प्रोनाउन, मतलब नाउन या प्रोनाउन का वह रूप, the form of a noun या प्रोनाउन, नाउन या प्रोनाउन का वह रूप, व्हिच जो शोज दर्शाता है रिलेशन संबंध बिटवीन सब्जेक्ट एंड वर्ब, जो सब्जेक्ट और वर्ब के बीच के रिलेशन को दिखाता है, दर्शाता है, इज कॉल्ड, उसे हम क्या कहते हैं, पर्सन कहते हैं। आई बात समझ में? अब मैं अगर आपसे यहाँ पूछूं कि आप मुझे बताइए Ram is a good boy, अगर मैं आप और आपसे मैं बोलने की करूँ, करूँ कोशिश कि राम हमारा यहाँ पर कौन सा पर्सन है, कि Ram is a good boy, और अगर मैं आपसे पूछूं कि राम हमारा कौन सा पर्सन है, तो आप ये बोलते हो कि राम किसी इंसान का नाम है, इसीलिए कायदे से हम इसे बोलते हैं थर्ड पर्सन। तो हम ऐसा भी तो समझ सकते हैं कि पर्सन का जन्म कहाँ से हुआ। Listen to me very carefully. हमने यहाँ लिखा क्या कि Ram is a good boy, Ram एक अच्छा लड़का है। और अब मैं आपसे ये पूछूं कि इस पूरे सेंटेंस में जो आपका पर्सन है वो कौन है, तो आपने कहा राम। आप मुझे बताइए क्या राम किसी इंसान का नाम है कि नहीं है? आपने बोला यस। किसी इंसान के नाम को आपने कायदे से क्या कहा, नाउन कहा। और यह नाउन हमारा यहाँ पर क्या बन गया, यह बन गया हमारा थर्ड पर्सन। एक क्वेश्चन मैं आपसे और पूछता हूँ या बोलता हूँ, मैंने यहाँ आपके लिए क्या लिखा मेरे भाई, मैंने यहाँ पे क्या लिखा, एक मिनट, हाँ मैंने आपके लिए यहाँ पे लिखा एक sentence, I am a teacher, I am a teacher, मैं एक शिक्षक हूँ। और अगर मैं आपसे पूछने की कोशिश करूं कि पूरे सेंटेंस में आपका जो आई है ये क्या होगा, तो आपने कहा सब्जेक्ट है। ये हमारा अपने आप में क्या है, तो आपने कहा प्रोनाउन है। कौन सा प्रोनाउन है, तो आपने कहा फर्स्ट पर्सन का सिंगुलर प्रोनाउन है। अरे नो। और अगर आपसे हम, सॉरी सॉरी, अगर मैं आपसे पूछी आपका आई क्या है, तो आपने कहा प्रोनाउन, लेकिन इस सेंटेंस के लिए आपका आई क्या है? सब्जेक्ट। लेकिन इसकी एक पहचान और क्या है, ये अपने आप में एक पर्सन है। कौन सा पर्सन है ये? तो आपने कहा सर ये हमारा फर्स्ट पर्सन है। तो फर्स्ट पर्सन है, ये बात बाद में होगी हमारी। पहले आप ये बताइए जो हमारा आई है ये अपने आप में एक प्रोनाउन है कि नहीं है? ये जो आपका राम था ये अपने आप में एक नाउन है कि नहीं है? और क्या ये एक पर्सन है कि नहीं है? तो आप कायदे से बोल सकते हैं कि आपका जो पर्सन है इसका जन्म हुआ है नाउन या प्रोनाउन से। आई बात समझ में? इतना तो आप समझ गए हैं। अब एक छोटी सी बात मुझे करना होगा आपसे, जानना अब आपको ये होगा कायदे से कि आपका जो, सॉरी सॉरी आपका जो पर्सन होता है इसका टाइप कितना होता है। तो बच्चा पार्टी पर्सन का टाइप सिर्फ आपका दो होता है। आई बात समझ में? जिसमें से एक को हम बोलते हैं कायदे से क्या, active person, A C T I V E. एक को हम बोलते हैं एक्टिव पर्सन और बाद वाले को हम क्या बोलते हैं, non active person, non active person, non active person. आई बात समझ में? हमें लगता है कि इतनी समझ तो आपके पास होगी ही कि आप इतना समझ सकते हैं इस एक्टिव का मीनिंग क्या होता है। इस एक्टिव का मतलब होता है सक्रिय, मतलब the person, the person who participates in conversation is called active person. मतलब कि वह पुरुष जो वार्तालाप में भाग लेता है हम उसे क्या कहते हैं, एक्टिव पर्सन कहते हैं। और वार्तालाप में दो लोग लेते हैं भाग, एक बोलने वाले और एक सुनने वाले। आई बात समझ में? हम बोलेंगे तो आप सुनेंगे और आप बोलेंगे तो हम सुनेंगे। तो हमें समझ में आया कि जो हमारा एक्टिव पर्सन हुआ, सॉरी, हमें समझ में आया कि जो आपका एक्टिव, जो आपका एक्टिव पर्सन हुआ, जो आपका एक्टिव पर्सन हुआ, इसका दो टाइप होता है। आप कायदे से इतना बोल सकते हैं, इसका दो टाइप होता है, जिसमें से एक का नाम क्या है, एक मिनट, ये रहा आपका active person, A C T I V E, active person. और अगर मैं कायदे से आपसे बात करूं कि एक्टिव पर्सन का टाइप कितना होता है, तो दो होता है। एक को आप क्या बोलते हो, स्पीकर, जो चीजों को बोलता है, और एक को आप क्या बोलते हो, लिसनर, जो स्पीकर के, के द्वारा कही गई बातों को सुनता है। आई बात समझ में? और आगे चल के इसी स्पीकर को हम क्या बोलते हैं, फर्स्ट पर्सन। हम इसी स्पीकर को आगे चल के क्या, क्या बोलते हैं बच्चों, फर्स्ट पर्सन। और जो आपका लिसनर है हम इसे क्या कहते हैं, सेकेंड पर्सन। तो ऐसा मुझे लग रहा है कि इतनी बात तो आपको समझ में आ गई कि आपका जो एक्टिव पर्सन है इसका दो टाइप होता है। एक हमारा हो गया क्या, एक हमारा हो गया फर्स्ट पर्सन और हमारा एक क्या हो गया, सेकेंड पर्सन। अब हमारा बच क्या गया था, हमारा बच गया था भैया जी नॉन एक्टिव पर्सन।
अब हमारा बच्चा क्या था, एक मिनट, अब मेरा बच्चा क्या था, नॉन, एक मिनट, ये लिखा मैंने नॉन, हमारा ये बच गया था नॉन एक्टिव पर्सन। और अब मैं कायदे से आपसे बात करूं कि इसका मीनिंग क्या होता, तो आप ऐसा बोल सकते हैं the person who does not participate in conversation, the person who does not participate in conversation, participates in conversation is called non active person. मतलब वैसा पर्सन, वैसा पुरुष जो वार्तालाप में, कन्वर्सेशन में, बातचीत में भाग नहीं लेता है, उसे हम कायदे से क्या कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं कायदे से बच्चा पार्टी क्या, नॉन एक्टिव पर्सन। आई बात समझ में? अब जैसे मेरे, मैं, हम आपको एक बात बता रहे हैं, हमने क्या कहा आपको, हमने आपको ये कहा आपको बच्चा पार्टी कि आज मिंटू सर साढ़े आठ बजे लाइव आएंगे, या मैंने उसके बारे, उनके बारे में दो चार निगेटिव बात या दो चार पॉजिटिव बात मैंने बोल दिया। अब आप मुझे बा-, एक बात बताइए कि मैंने, हम बोल, हम बोल हम रहे हैं, सुन आप रहे हैं, और उनके बारे में हम निगेटिव बात बोले या पॉजिटिव बात बोले, क्या मेरी बातों को सुन पाएंगे वो? आपने कहा बिल्कुल भी नहीं, तो सुनेंगे ही नहीं, तो वो इस बात पर एक्शन भी नहीं लेंगे। भाई साहब आपको कोई कुछ कहेगा और, और वह बात, वह मैसेज आपके पास पहुंचेगा तब तो लेंगे आप एक्शन। इस बात को आप मानते हैं कि नहीं मानते हैं? अरे बोलो ना हाँ। यही कारण है कि जब आप पढ़ते हैं नरेशन, तो नरेशन में आप एक रूल है, ये रूल है एस ओ एन वन टू थ्री। इसमें आपके टीचर, इसमें आपके सर आपको पढ़ाते हैं कि फर्स्ट पर्सन बदलता है सब्जेक्ट के अनुसार, सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, और थर्ड पर्सन नो चेंज। ऐसा क्यों होता है? तो क्योंकि थर्ड पर्सन जो है ये एक्टिव होता ही नहीं है। आपने जो कुछ भी कहा वो सुना ही नहीं, तो इसका इम्पैक्ट उस पर पड़ेगा ही नहीं, और जब पड़ेगा ही नहीं तो एक्शन लेगा ही नहीं। आई बात समझ में? इस बात को आप मानते हैं कि नहीं मानते हैं? तो मैंने क्या कहा आपको, जो हमारा थर्ड पर्सन होता है वो कन्वर्सेशन में भाग नहीं लेता है, और इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं, नॉन एक्टिव पर्सन। आई बात समझ में? अब इसी नॉन एक्टिव पर्सन को आगे चल के क्या कहा गया है, थर्ड पर्सन। और आपको ये बात पता होगा कि आपके सर जी आपको पढ़ाते हैं the person about which we talk is called third person, कि वह पुरुष जिसके बारे में हम बात करते हैं उसे कायदे से क्या कहते हैं, थर्ड पर्सन कहते हैं। आई बात समझ में? अब जब इतना बात आप समझ चुके हैं तो अब हो गया कुल मिलाकर के आपके पर्सन का तीन टाइप। एक हमारा हो गया आ, आ, क्या बोलते हैं, एक्टिव पर्सन का दो टाइप, एक स्पीकर दूसरा लिसनर। स्पीकर को फर्स्ट पर्सन और लिसनर को सेकंड पर्सन। आई बात समझ में? और तीसरा हमारा क्या हो गया, नॉन एक्टिव पर्सन से बना हमारा क्या, थर्ड पर्सन। तो कुल मिलाकर के आपका जो पर्सन है, कुल मिलाकर के आपका जो पर्सन है इसका टाइप कितना बन गया, तो आपने कायदे से कहा सर तीन बन गया। एक हो गया हमारा फर्स्ट पर्सन, दूसरा हमारा हो गया सेकंड पर्सन और तीसरा हमारा क्या हो गया, थर्ड पर्सन। आई बात समझ में? अब जो फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है इसके बारे में जान लीजिए। तो ऐसा मेरा मानना है कि ये चीजें आपको पता है। फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन कौन कौन है, आपने कहा सर आई है, वी है, ऑस है, माई है, माइन है, आर है, आर सेल्फ है, आर सेल्फ्स, ये सब हमारा क्या है, फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है। आई बात समझ में? हालांकि इसके बारे में हम बात करेंगे बाद में, फिलहाल आप ये जानेंगे कि एक रहा आई, दूसरा क्या रहा आपका वी। आई बात समझ में? ये सेकेंड पर्सन, इसका मतलब होता है लिसनर, द पर्सन, वह व्यक्ति who does the work of listening, वह व्यक्ति जो सुनने का काम करता है, हम उसे क्या कहते हैं, लिसनर कहते हैं, उसे कहते हैं श्रोता। तो उसको क्या कहा आपने, सेकेंड पर्सन। और उसका एग्जाम्पल क्या लिखा आपने, you, your, yours, yourself, yourselves. बात की बात है, फिलहाल आप इस यू से काम चलाओ। इसके बाद रहा ये आपका थर्ड पर्सन। आपको पता होगा कि थर्ड पर्सन का जो आपका होता है प्रोनाउन वो ही, सी, इट, दे या एनी नेम। आई बात समझ में? This, that, this, those, everyone, everybody, all, someone, somebody, something, ये सारे के सारे हमारा क्या है, थर्ड पर्सन है। तो हम इन तमाम चीज़ों के बारे में आपसे बात करेंगे। हाँ, एक बात आप और जान लीजिए, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि फर्स्ट पर्सन का एग्जाम्पल आई ही क्यों है, सेकंड का वी ही क्यों है, और प-, फर्स्ट पर्सन का एग्जाम्पल आई और वी दो ही क्यों है, सेकंड पर्सन में केवल यू ही क्यों है, थर्ड पर्सन में मेल के लिए अलग, फीमेल के लिए अलग, नॉन लिविंग के लिए अलग, और तीनों आपका जब होगा प्लूरल फॉर्म में तो उसके लिए अलग। इसके पीछे क्या रीजन है, अगर ये जानना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्लास ज्वाइन करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर स्पोकन वाला लेक्चर में हम ग्रामर को ज़्यादा डीप में नहीं पढ़ा पाएंगे। ठीक है, अब देखिएगा हमारा कहानी क्या होने वाला है। सो अब तीनों पर्सन के बारे में आप समझ गए। इसका आपने क्या कहा, आपने कहा सर ही, अब ये हो गया हमारा सी, ये क्या रहा हमारा इट, ये रहा आपका दे या any name. Uh, all of these are the examples of third person, and I, we are the examples of first person, and you is the example of सेकंड पर्सन, भैया जब हम यू लिख के ऐसे करते हैं ना तो हम इसके साथ इज का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब यू का यूज करेंगे हम सब्जेक्ट के रूप में तो अब इसके बाद हमारा क्या आएगा, आर आएगा। आई बात समझ में? अब देखिएगा हमारा कहानी क्या होने वाला है, सो गौर कीजिएगा। अब जो आपका फ्यूचर टेंस है वह सब्जेक्ट के नेचर के अनुसार, मतलब कि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है या प्लुरल है, इसके अनुसार वह हेल्पिंग नहीं लेता है। वह हेल्पिंग लेता है कि हमारा सब्जेक्ट कौन सा पर्सन है। मतलब समझ में यह आया कि फ्यूचर टेंस को, एक मिनट, मतलब समझ में यह आया कि ये जो आपका फ्यूचर टेंस है इसको बनाने के लिए जो आपने सीखा पर्सन को, तो आप एक बार ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन जो आपका आई और वी है, इसके साथ हमारा आता है शैल, लेकिन कब? तो in general sense, G E N E R A L I S E N S, इस सामान्य अर्थ में। और जो आपका सेकंड पर्सन है, एक मिनट, और जो आपका सेकंड पर्सन है, जो आपका थर्ड पर्सन है, इसका एग्जाम्पल आपने कहा यू, और इसके बारे में आपने कहा बच्चों, बच्चों क्या कि सर ये ही है, ये हमारा सी है, ये हमारा इट है, या ये हमारा दे है, या एनी नेम, ये इन सब चीज़ों के बारे में आपने कहा। तो एक बात तो आप कायदे से समझ, समझ जाओ, और समझना आपको ये होगा कि इन ये सेकेंड पर्सन और थर्ड पर्सन का जो आपका प्रोनाउन है, इसके साथ आप जो वर्ब यूज करते हैं हेल्पिंग वर्ब, उसका नाम क्या है? तो आपने कहा विल। लेकिन कब? तो जनरल सेंस में, सामान्य अर्थ में। जब हम इसी को एम्फेसाइज करते हैं, एम्फेसाइज मीन्स मतलब एम्फेसाइज का मतलब होता है जब इसी पर हम जोर देते हैं, तब इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, जहां हम यूज कर रहे थे सेल का, वहां करते यूज किसका, विल का, और जहां विल कर रहे थे वहां करते किसका, सेल के बदले विल और विल के बदले क्या, सेल। जैसे मैं पटना जाऊंगा, ये हमारा हो गया नॉर्मल सेंटेंस, और मैं पटना अवश्य जाऊंगा। Listen to me very carefully, अगर मैं ये कहूँ कि मैं पटना जाऊंगा, ये सामान्य सेंस है, सामान्य अर्थ है, सिंपल सेंटेंस है। और अगर मैं यहीं पर ये कहूँ कि मैं पटना अवश्य जाऊंगा, तो यहाँ पर हम अपने एक्शन को एम्फेसाइज कर रहे हैं, हम अपने सेंटेंस पे क्या दे रहे हैं, जोर दे रहे हैं। तो इन बातों को क्या करना होगा, आपको समझना होगा। अब इस महफिल को हम आगे लेके आते हैं। सर बाद में बात करते भी लाइव है, और मैंने क्या कहा आपको, मेरे हिसाब से हम अब इसको हटा दिए। अब अगर आप पढ़ेंगे आप मॉडर्न englishgrammar, जो आपका आधुनिक englishgrammar है, आप उसे, आप उसे पढ़ेंगे तो वह क्या कर दिया है, सीधा बोलता है you can use will at everywhere, आप विल का यूज हर जगह कर सकते हैं। आई बात समझ में? तो आपको मन है तो शैल का यूज करेंगे आप आई और वी के साथ, बाकी के साथ आपका क्या आ जाएगा, विल आएगा सामान्य अर्थ में। या जब हम इंफेसाइज करेंगे तो जहां शैल था वहां विल आएगा, और जहां विल था वहां शैल आएगा। लेकिन, अ, मॉडर्न englishgrammar में हर जगह क्या लगा दिया हुआ है, विल लगा दिया है। तो आप इस तरीके से भी काम कर सकते हैं, दिक्कत की बात क्या है, नहीं है। आई बात समझ में? अब आगे बात करते हैं। आपने यहाँ जो लिखा है स्ट्रक्चर, तो इस यहाँ पे हमारा ये ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्या आएगा, या तो कोई नाउन आएगा, यहाँ पे हमारा क्या आएगा, कोई नाउन आएगा, या ऐसा हो सकता है कोई एडजेक्टिव आएगा। आई बात समझ में? लेकिन एक बात कायदे से आपको समझना होगा, समझना क्या होगा वो ध्यान दीजिएगा। ये जो आपका ये सेल है या ये जो आपका ये व्हील है, ये सेल व्हील नहीं, दुनिया का कोई modal can, could, may, might, shall, should, will, would, ought to, use to, need, dare and must कहीं भी आएगा तो उसके बाद केवल वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लेना होगा आपको, ठीक है। अब कोई पूछेगा हमसे कि sir what is the reason behind it that just after any modal we have to use only first form of verb, कि आखिरकार क्या रीजन है, क्या कारण है कि किसी भी मॉडल के बाद हम केवल वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। तो इसके लिए आपको आना होगा क्लास में करना डिस्कशन, हम यहाँ पे नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अब यहाँ आपने क्या कहा बच्चों, अब यहाँ आपने ये कहा है कि किसी भी मॉडल के बाद आपको यूज क्या करना होगा, वो आपका फर्स्ट फॉर्म। और बिल्कुल भी ये जरूरी नहीं है कि आप मेरे यहाँ पढ़ते हैं तभी आप आएंगे, आप कहीं पर भी है, कोई परेशानी है, ऐसा आपको लगता है कि मेरे हेल्प का नीड है तो आप आ सकते हैं, ठीक है। अब आपने यहाँ क्या लेके बच्चा कि ये आपका हो गया सब्जेक्ट, ये विल है, ये जो आपका बच्चा पढ़ी है ना आपका वी, जो आपके बी है, पता है ना, इसका मीनिंग होता है होना, और ये हमारा क्या वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। और जब किसी सेंटेंस में कोई एक्शन वर्ब नहीं होता है, हम दिखाते हैं स्टेट को, तो वहां पर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के रूप में हम इसी का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर मैं ये बोलूं आपको कि मैं साइंस पढ़ूंगा, मैं विज्ञान का अध्ययन करूंगा, तो यहाँ हम अध्ययन करने की बात कर रहे हैं, तो I will study science. लेकिन अगर मैं ये बोलूं मैं टीचर बनूंगा, आप विद्यार्थी बनेंगे, वह डॉक्टर बनेगा, तो यहाँ हम दिखा रहे उसके स्टेट को दिखा रहे हैं, और इस कंडीशन में आप इसका यूज करेंगे इसके जगह पर, ठीक है। अब आप आ जाओ, मिलके करते हैं क्या डिस्कशन। ये रहा आपका, सॉरी सीधा बन गया हुआ है हमारा, ये क्या है, निगेटिव है, मतलब पॉजिटिव नहीं है। तो पॉजिटिव अगर नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपसे बात कर लेता हूँ, दिक्कत नहीं होगा आपको, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, मैंने क्या कहा आपको, मैं शिक्षक बनूंगा, तो आप क्या बोलेंगे, I will be a teacher. आप डॉक्टर बनेंगे, you will be a doctor. मैं विज्ञान का अध्ययन करूंगा, आई शैल स्टडी साइंस। मैं कल पटना जाऊंगा, I will go to Patna. मैं कल यहाँ आऊंगा, I will come here tomorrow, I will come here tomorrow. मेरा भाई इस काम को करेगा, my brother will do this work. मेरी माँ खाना बनाएगी, my mother will cook food. मैं गाना गाऊंगा, I will sing a song. मैं नाचूंगा, I will dance, I will dance. मेरा भाई एक नेता बनेगा, my brother will be a leader. मेरे पिताजी, मेरे पिताजी कल यहाँ आएंगे, my father will come here tomorrow. मैं इस काम को नहीं करूंगा, I will not do this work. मैं उस काम को नहीं करूंगा, I will not do that work. मैं यहां रहूंगा, I will be here या I will stay here. Stay मतलब क्या होता है? ठहरना होता है, अभी माने होना होता है। I will be here tomorrow, कल रहूंगा तब। आप बोल सकते हैं मैं पानी पीऊंगा, I will drink water. मैं आपको पढ़ाऊंगा, I will teach you. मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा, I will not teach you. मैं मोहन के साथ वहां नहीं जाऊंगा, I will not go there with Mohan. मैं क्रिकेट खेलूंगा, I will play cricket. मैं क्रिकेट सीता के साथ खेलूंगा, I will cricket, sorry I will play cricket with Sita. मैं पढ़ाऊंगा, I will teach. मैं आपको पढ़ाऊंगा, I will teach you. मैं इंग्लिश पढ़ाऊंगा, I will teach you English, sorry I I I will teach English, I will teach English. तो इस तरीके से सेंटेंस का नेचर पॉजिटिव हो, निगेटिव हो, कैसा भी हो आप बना सकते हैं। आई बात समझ में? एक बार हम और करते प्रैक्टिस। हमने क्या कहा आपको, हमने क्या कहा आपको? सर आपका मोबाइल बज रहा है, एक मिनट। हाँ, मैंने क्या कहा आपको, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। मैंने आपको यहाँ पे ये कहा, आ, ध्यान दीजिएगा बच्चा party, you will not be at home, आप घर पर नहीं रहेंगे। जाइए बात कीजिएगा, आप घर पर नहीं रहेंगे, you will not be at home, ठीक है। यहां आपने क्या लिखा है, आप एक अच्छा वक्ता नहीं बनेंगे, you will not be a good speaker, ठीक है। फिर यहां क्या लिखा आपने, हम क्या बोलते हैं, मैं, मैं स्टेज पर नहीं रहूंगा, I will not be on the stage. फिर यहां क्या लिखा आपने, आप मेरे दोस्त नहीं होंगे, तो you will not be my friend, you will not be my friend. यहां आपने क्या लिखा, किताब टेबल पर नहीं रहेंगे। The book will not be on the table. यहां क्या लिखा आपने? वह डांसर नहीं बनेगी, तो she will not be a dancer. तो इस तरीके से इस स्ट्रक्चर का यूज करके आप with the help of this structure you can make, you can make lots of sentences. Okay, and if you want to speak English, if you want to uh, improve your communication skill, if you want to do everything in English, if you want to teach English, you want to speak English, you want to read English, you want to do whatever in English that you want, then I guarantee you, you have to do practice a lot. If you want to do anything in English, then you have to do practice a lot. Okay? अब मिलते हैं कल के क्लास में। Till then, bye bye, take care. Okay?
नहीं पता।